Hello friends, I am Dharmendra and आप देख रहे हैं चैनल UREXAM GOLI। आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता होगा कि RPF ANCILLARY के ट्रेड टेस्ट चल रहे हैं और हम इन सभी टेस्टों पर कंटिन्यू वीडियो की सीरीज चला रहे हैं। तो दोस्तों, इसी क्रम में जो आपकी मिस्टेक्स यानी मतलब कि आपसे कौन-कौन सी गलतियां वहां पे हो जाती हैं और अभी तक कितने कैंडिडेट जो ट्रेड टेस्ट देकर आ चुके हैं उनसे क्या-क्या मिस्टेक हुई जिनकी वजह से उनका ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई नहीं हो पाया। तो दोस्तों, इन्हीं सभी चीज़ों को देखते हुए हम वीडियो ला रहे हैं जिसमें हम फर्स्ट पार्ट को कवर कर चुके हैं और जो सेकंड पार्ट है। दोस्तों, ऐसा इसलिए हो रहा है ताकि आप लोग भी ऐसी गलती ना कर सको। जी डियर फ्रेंड्स, यदि आपने फर्स्ट पार्ट को नहीं देखा तो सबसे पहले यहाँ पर आई बटन का साइन आ रहा होगा कॉर्नर पे। डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे जाएं, आपको वो पार्ट दिखाई दे जाएगा। और डियर फ्रेंड्स, आप इस पार्ट को शुरू से लेकर अंत तक देखिए, आपकी 99% तैयारी हो जाएगी, आपसे मिस्टेक होने की कोई संभावना ही नहीं रहेगी। तो डियर फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आखिर वो कौन-कौन सी मिस्टेक्स हैं जो कि ट्रेड टेस्ट में हो जाती हैं। आपको एक बार फिर बता दें, ये पार्ट सेकंड है। यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो आई बटन के साइन पे क्लिक करें, आपको लिंक मिल जाएगी। इससे पहले डियर फ्रेंड्स, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको अभी सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो के बाजू में आपको बेल आइकन आ रहा होगा घंटी के निशान, उसको दबा दें, प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। और दोस्तों, वीडियो पसंद आती है तो लाइक अवश्य करें और अधिक से अधिक शेयर करें। तो डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं अगली स्लाइड में और जैसे कि आप सभी को पता होगा कि हमने water carrier में रोटी बनाने से लेकर जो जो गलतियां होती हैं उन सभी मिस्टेक्स को देख लिया था। अब दोस्तों नंबर आता है किसका, वेजिटेबल कटिंग और उसमें होने वाली गलतियां। जी दोस्तों, आपकी सब्जी बनाने और सब्जी काटने में होने वाली मिस्टेक्स पर आज हम चर्चा करेंगे, जो कि किसके अंतर्गत आती हैं, आपके water carrier ट्रेड टैस्ट के अंतर्गत। तो डियर फ्रेंड्स, आपको बता दें अभी तक जितने कैंडिडेट के कॉल्स आए हैं और मिस्टेक्स हैं जो सामने आई हैं आज तक की कंडीशन में, तो सबसे पहली मिस्टेक सबसे ज़्यादा देखी गई है क्या, कि सब्जी काटने में गलती। अब कौन कौन सी गलतियां हो जाती हैं डियर फ्रेंड्स, तो आपको बता दें बहुत से कैंडिडेट का मेरे पास कॉल भी आया है और बताया भी कि सर बच्चे क्या है एकदम से हाइपर हो जाते हैं, जैसा कि उन्होंने बोल दिया कि चलिए आप सब्जी काट कर दिखाइए। अब सब्जी में कुछ भी सब्जी हो सकती है, आपकी भिंडी भी हो सकती है, आपकी मूली, आपकी गोभी, आपका टमाटर, आपका आलू वगैरह वगैरह, जो जो सब्जी वहाँ पर प्रोवाइड की जाती है, सब्जी कुछ भी हो सकती है। अब डियर फ्रेंड्स, दोस्तों से मिस्टेक्स क्या हो जाती है, कुछ लोग तो क्या हाइपर हो जाते हैं और कुछ लोग घबराहट के कारण ऐसी मिस्टेक कर देते हैं।
अब वहाँ पे बोला कि चलिए आप सब्जी काट कर दिखाइए, तो कुछ कैंडिडेट बहुत जल्दी जल्दी में स्पीड में काटेंगे ही, क्योंकि अच्छा प्रभाव दिखाना है कि हाँ आपसे काटते अच्छे से बन रहा है, अच्छी सर्कल कटिंग आ रही है, प्याज काट रहे हैं तो अच्छी कटिंग कर रहे हैं और आप बहुत स्पीड से कर रहे हैं। तो जल्दबाजी में दोस्तों कोई कोई फ्रेंड की उंगली भी कट हो जाती है। एक फ्रेंड का कॉल आया था, सर मेरे साथ वाली की उंगली में कट लग गया था थोड़ा सा, तो इसकी वजह से उसका टेट टेस्ट क्वालिफाई नहीं हुआ। जी डी एफ एस, यदि आपके वहाँ पर इतनी बड़ी मिस्टेक आप कर देते हैं कि आपको कट लग जाता है आपकी फिंगर में या कहीं पे भी आपकी सब्जी कटिंग करते वक्त, तो समझिए हंड्रेड एंड वन परसेंट आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे, फिर चाहे आप सब्जी कितनी अच्छी क्यों ना काट दें। तो आप विशेष ध्यान रखें कि आप जब सब्जी कटिंग कर रहे हैं तो आपको जरा सा भी कट नहीं लगना चाहिए फिंगर में, क्योंकि जब आप वहीं पे कट लगा लेंगे तो वो ये सोच लेते हैं कि इस पे तो कुछ बनता ही नहीं, आगे चल के और क्या करेगा। तो आप लोगों को इस चीज़ का बड़ा ध्यान देना है कि आपको वहाँ पर किसी भी प्रकार का कट न लगे, चाहे थोड़ा स्लो ही काटें बट अच्छे से काटें और सावधानी पूर्वक आप सब्जी काटें। अब सेकंड मिस्टेक आती है सामने, क्या सब्जी से रिलेटेड बड़े फीस की कटिंग। डियर फ्रेंड्स, आप बोलेंगे बड़े की फीस की कटिंग क्या सर? तो दोस्तों आपको बता दें, जैसे कि वहाँ पे आपको टास्क दिया गया, चलिए आप पत्ता गोभी या फूल गोभी काट कर दिखाइए। हालांकि आपको फूल गोभी मिलने के चांस 90% है और जैसा कि मिल भी रहा है, अभी तक कैंडिडेट की कॉल आया है, बहुत से लोगों को फूल गोभी मिल रही। तो डियर फ्रेंड्स, किसी किसी से क्या मिस्टेक हो जाती है कि वो जल्दी जल्दी में कटिंग करते हैं, इसलिए बड़े बड़े टुकड़े में कटिंग कर देते हैं और वो डिस्क्वालीफाइड हो जाते हैं। अब ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे पास परसों ही एक पर्सन का कॉल आया था जिसका तमिलनाडु में था टेट टेस्ट। तो डियर फ्रेंड्स, उसका सब चीज़ निकल गया था, लेकिन सब्जी में वो रिजेक्ट हो गया। जी दोस्तों, आपको बता दें फर्स्ट राउंड निकल गया, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो गया, और वो क्या है जब सेकंड और थर्ड स्टेज, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि तमिलनाडु में water carrier वालों की तीन तीन स्टेज से होकर गुजरना पड़ रहा है। पहले यदि वो फर्स्ट स्टेज में क्वालिफाई हो जाते हैं तो फिर उसके बाद उनका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होता है। Then इसके बाद डियर फ्रेंड्स सेकेंड और थर्ड टेस्ट भी लिया जाता है, जिसमें आपको वहाँ पर सब्जी काटने को भी मिल सकती है और लास्ट वाले टेस्ट में आपको बर्तन धोने को भी बोला जा सकता है। जी डियर फ्रेंड्स, ऐसा हो रहा है तमिलनाडु में। और ऐसा भी बातें मैं उन कैंडिडेट को बोलना चाहूँगा जिनका पंजाब कपूरथला में होने वाला है टेट टेस्ट, जिनका दिल्ली में होने वाला है टेट टेस्ट, किसका, water carrier का, क्योंकि अभी तो वहाँ पे स्टार्ट ही नहीं हुए, अभी तो 29 तारीख से स्टार्ट होने की वहाँ पे संभावना है। और बहुत से बच्चे कैंडिडेट बोल रहे हैं सर 29 तारीख से water carrier वालों के यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है टेट टेस्ट। तो डियर फ्रेंड्स, आप ध्यान रखें कि आप मीडियम साइज में कटिंग करें, ज़्यादा बड़ी कटिंग ना करें, क्योंकि यह भी एक कारण बन जाएगा आपके टेट टेस्ट में डिस्क्वालीफाइड करने का।
जी दोस्तों, आपको एक बात और बता दें, अभी तक फर्जीवाड़ा सिर्फ स्वीपर के केस में देखा जा रहा है, वो भी बोल रहे हैं लोग, कोई बोल रहे हैं कोई नहीं बोल रहे। तो आप लोग ये ना समझें कि हम लोग सब कुछ करेंगे उसके बावजूद हमारा ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई नहीं होगा। जी बिल्कुल नहीं है ऐसा, जो अच्छा करेगा उसका ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई होगा, क्योंकि मैं खुद इस बात का प्रूफ हूँ। जब नासिक में ट्रेड टेस्ट चल रहे थे, मेरे दोस्त के साथ भी गया था, वहाँ पर जिससे बना उसको डिस्क्वालीफाइड बिल्कुल नहीं किया, उसको क्वालिफाई किया, जिससे नहीं बना उसको डिस्क्वालीफाइड कर दिया। तो आप लोग ऐसी आशाएं ना तोड़ें कि सर मैं हंड्रेड परसेंट दूंगा उसके बाद भी डिस्क्वालीफाइड हो जाऊंगा। जी सब उनके लिए है दोस्तों। अब स्वीपर में क्यों हो रहा है ये भगवान ही जाने, हालांकि अभी तक ऐसा देखा नहीं गया। अब वहाँ पे क्या रीजन चल रहा है जी, अब वहाँ के कैंडिडेट ही अच्छे से बता सकते हैं, लेकिन संभावना है कि आपके water carrier वालों के साथ वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होगा। डियर फ्रेंड्स, ये तो हुई वो मिस्टेक्स जो आपको वेजिटेबल कटिंग की कटिंग करते वक्त हो जाती है, मतलब कि आपको नाइफ चाकू से कहीं कटने लगना चाहिए और सब्जी कटिंग भी पतली पतली रहना चाहिए, मतलब कि मीडियम साइज की होनी चाहिए। अब चलिए देखते हैं और क्या मिस्टेक्स हो जाती हैं water carrier वालों से सब्जी बनाने या कटिंग करने में। हाँ तो डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे आपकी थर्ड एंड तीसरी मिस्टेक है तेल ज़्यादा डाल देना, किसमें, सब्जी में। जी डियर फ्रेंड्स, आपसे वहाँ बोला जाएगा कि चलिए आप दो पर्सन के लिए सब्जी बनाकर दिखाइए या फिर एक पर्सन के लिए सब्जी बनाकर दिखाइए। तो आपको ध्यान देने वाली बात वहाँ पर यह होती है कि दो पर्सन के लिए सब्जी में कितना तेल डाला जाता है। अब क्या होता है, बहुत से बच्चे जाते हैं, उन सभी की थॉट ऐसी रहती है किसी किसी की सब्जी में तेल ज़्यादा होगा, मसाला ज़्यादा होगा तो सब्जी बेस्ट होगी, ऐसा ऐसा आप लोग यानी जो बच्चे बहुत से सोचते हैं ऐसी बातें कि ऐसे सब्जी अच्छी बनती है। तो डियर फ्रेंड्स, आप लोगों की ये सोच गलत है, जो ऐसी सोच रखते हैं बिल्कुल गलत है। सब्जी में तेल की मात्रा कम ही होना चाहिए, मतलब कि ज़्यादा तेल वाली सब्जी हानिकारक होती है स्वास्थ्य के हिसाब से भी और स्वाद में भी। क्योंकि डियर फ्रेंड्स, अभी तक जितने कैंडिडेट के कॉल आए हैं मेरे पास, उसमें मेरे को पाँच छः बंदे ऐसे भी मिले हैं जिनने बोला है सर सब्जी में तेल की मात्रा अधिक होने पर भी डिस्क्वालीफाइड कर रहा है। अब एक पर्सन का कॉल आया था, सर मेरे साथ वाले ने सब्जी में, सर ने बोला कि सर आप एक कैंडिडेट के लिए सब्जी बनाकर दिखाइए, उसने एक करछली तेल लिया और डाल दिया। तो उन्होंने बोला चलिए आप यहीं पे रुक जाइए, अब आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि उन्होंने देख लिया जब एक पर्सन के लिए आप एक करछली तेल डाल रहे हो तो आपसे दस परसेंट के लिए बोल देंगे तो आप तो आधा लीटर तेल डाल दोगे। ऐसा उससे बोल के उसको डिस्क्वालीफाइड कर दिया, उसको खड़ा रखा, बाकी सबसे करवाया टेस्ट और बाकी उसको वहीं पे खड़ा कर दिया। तो डियर फ्रेंड्स, आप इतनी बड़ी गलती ना करें क्योंकि आपके साथ ऐसा ना हो, इसलिए मैं अभी तक जो मिस्टेक्स सामने आई हैं वो सभी आपके सामने ला रहा हूँ ताकि आप इन सबसे सीख कर कुछ नया कर सकें। आपको ऐसी गलती करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इसीलिए यह वीडियो आप लोगों के लिए आ रही है। तो डियर फ्रेंड्स, अब चलिए बढ़ते हैं आगे कि क्या मिस्टेक्स और हो जाती हैं।
हाँ तो डियर फ्रेंड्स, आपकी चौथी और बिग मिस्टेक से जो कि बहुत से कैंडिडेट से हुई है। कई कई बच्चों का कहना था कि सर नमक ने किया फेल। अब डियर फ्रेंड्स आप बोलेंगे कैसा फेल, तो दोस्तों आप एक बात अच्छे से जान लीजिए, साइंटिफिक तरीके से भी नमक कम ही खाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आईपीएस आईएएस ऑफिसर्स रहते हैं तो वो स्वास्थ्य के प्रति बहुत ही जागरूक रहते हैं और उनको ज्ञान रहता है कि सब्जी में तेल भी कम होना चाहिए और नमक की मात्रा भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो डियर फ्रेंड्स आपको बता दें, कई बच्चों के ऐसे कॉल्स भी आए थे कि सर मेरे भाई से या मेरे साथ वाले से बोला गया कि आप चलिए एक पर्सन के लिए सब्जी बनाइए। वहाँ पर गलती ये हो जाती है डियर फ्रेंड्स, सबको पता रहता है कि नमक कम डालना है, बट बच्चे इतने हाइपर हो जाते हैं और इतने घबराए हुए रहते हैं। कई कई बच्चे, कोई कोई तो नहीं रहते लेकिन कोई से कई कई बच्चे हो जाते हैं हाइपर। तो डियर फ्रेंड्स जल्दी जल्दी में नमक डालते वक्त ध्यान ही नहीं देते और चम्मच भरी और डाल दिया, तो उसी में बहुत से बच्चे रिजेक्ट हो गए। ऐसा सामने आया है, दो तीन बच्चों की ऐसी मिस्टेक्स आई हैं। खासकर जब नासिक के टेस्ट चल रहे थे तब बच्चों के कॉल्स आते थे जब जाके आप उन लोगों के लिए डियर फ्रेंड्स, इसलिए आप इन सबसे सतर्क हो जाएं, आपके आने वाले टेस्ट टेस्ट में आप ऐसी कोई मिस्टेक्स ना करें। और हाँ डियर फ्रेंड्स, नमक से आया एक और मिस्टेक सामने आई थी, नमक वाले ही पर्सन के साथ में हुआ था ऐसा। वो बोल रहा था कि सर हम लोग ने क्या की मिस्टेक की, हमने नहीं आने साथ वालों ने, कि एक से बोला चलिए आप भिंडी की सब्जी बनाइए, उसने भिंडी कट की और उसने भिंडी धो दी। तो डियर फ्रेंड्स भिंडी धोने में उसको डिस्क्वालीफाइड कर दिया। अब आप बोलेंगे सर भिंडी धोने में क्यों किया, सब्जी तो धोकर ही डाली जाती है। तो डियर फ्रेंड्स आपको बता दें, जैसा कि उस पर्सन ने मेरे से बोला था कि सर उन्होंने बोला कि भिंडी पहले काटने से पहले धोई जाती है और फिर उसको सुखाया जाता है कपड़े पर। जैसा कि डियर फ्रेंड्स उसने मेरे को बताया था, मैं सेम आपको बता रहा हूँ। भिंडी पहले यदि आप धोना ही चाह रहे हैं तो जब काटी नहीं हो उससे पहले आप उसको धो लें और सूती के कपड़े पर ऐसा सुखा लें, क्योंकि यदि आप भिंडी काटने के बाद धोएंगे तो रेसे रेसे हो जाती है, गीली हो जाती भिंडी। जो मिस्टेक भी उन्हीं उसी के बैच में हुई थी। और हाँ डियर फ्रेंड्स, एक मिस्टेक ये ना कर दें आप कि जो सब्जी धोने योग्य है और उसको धोए ना, आपको सब्जी धोकर ही काटना है, क्योंकि स्वच्छता का ध्यान भी हंड्रेड परसेंट देना है। सबसे बड़ी गलती आपसे यही हो जाएगी, कहीं आप साफ सफाई का ध्यान नहीं देंगे, आप सब्जी को धोकर नहीं बनाएंगे तो आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे। तो इन सब बातों का भी आपको विशेष ध्यान रखना है। तो डियर फ्रेंड्स ये सब थी आपकी मिस्टेक्स। फर्स्ट पार्ट में हमने कवर किया कि रोटी बनाने में होने वाली मिस्टेक, सेकंड पार्ट में हमने कवर किया सब्जी काटने में होने वाली मिस्टेक। अब थर्ड पार्ट में लेके आऊंगा जिसमें आपको क्या आमलेट बनाने में क्या क्या मिस्टेक्स अभी तक सामने आई हैं, एंड इसके साथ साथ उसी पार्ट में हम कवर कर लेंगे कि आपसे चावल पकाने और बर्तन धोने में क्या क्या मिस्टेक हो जाएंगी और क्या क्या मिस्टेक अभी तक सामने आई हैं, इन सभी बातों को हम देखेंगे। लेकिन अभी हमको दूसरे ट्रेड वालों के ऊपर भी ध्यान देना है, तो इसके लिए अब हम सेकंड ट्रेड वालों के ऊपर चलते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला ट्रेड है सफाई वाला, जिसको स्वीपर भी बोलते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, सफाई वालों का हाल तो बड़ा बेहाल है, कुछ नहीं कह सकते कि इनसे क्या क्या मिस्टेक्स हो रही हैं और क्या क्या हो रहा है। वैसे भी आपको बता दें, अभी तक हाल ही के दिनों में बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है सफाई वाला ट्रेड टेस्ट, क्योंकि जब से दिल्ली में ट्रेड टेस्ट स्टार्ट हुए हैं तब से ही वहाँ पर स्वीपर के ट्रेड टेस्ट चल रहे हैं, जो कि कंटिन्यू चलेंगे आपके 28 तक। 29 से आप लोगों के ट्रेड टेस्ट स्टार्ट हो जाएंगे, किसके? आपके water carrier वालों के। तो डियर फ्रेंड्स, अभी तक क्या क्या मिस्टेक्स यहाँ पे सामने आई हैं। हालांकि ऐसा नासिक में और तमिलनाडु में इतना इंसाफी नहीं बरती जा रही जितनी यहाँ पर हो रही है। हालांकि मैंने खुद से आँख से तो नहीं देखा, बट कैंडिडेट के कहने के अनुसार आपसे बता रहा हूँ। डियर फ्रेंड्स, ऐसा वहाँ पर देखने को आ रहा है कि बच्चों का हो तो रहा है ट्रेड टेस्ट, मतलब कि सफाई का वर्क है, इनको सफाई करवानी चाहिए, लेकिन सफाई तो एक नाम बन गया है। वहाँ पर कभी उनसे फॉर्मूले पूछ लेते हैं कि बताइए फिनॉल का फॉर्मूला क्या है, बताइए आप एसिटिलीन का फॉर्मूला क्या है, बताइए आप, हर एक चीज़ उनके मन में जो आती है वो वो पूछ रहे हैं। कभी पूछ लेंगे बताइए आप डिटॉल के अंदर क्या क्या कंपाउंड्स मिक्सर होते हैं, किन किन चीज़ों से बन, मिलकर बनता है डिटॉल, या फिर कभी पूछ लेंगे हॉर्पिक के अंदर क्या क्या मिला होता है, इन सब केमिकल्स के नाम बताइए। कभी पूछेंगे माँ बाप का नाम और बस हाँ हो गया आपका टेस्ट टेस्ट। कभी आपसे पूछ लेंगे आप जिस नाम से हो, मतलब कि यदि आपका नाम अशोक है या फिर आपका नाम अकबर है तो बताइए अकबर के बारे में बताइए, अकबर का जन्म कहाँ हुआ था या फिर मृत्यु कहाँ हुई थी, या फिर आप अकबर की डेट ऑफ बर्थ क्या है। इस टाइप के सवाल दोस्तों स्वीपर में चल रहे हैं, जिसमें बहुत से कैंडिडेट बहुत ही नाराज हैं, रोस्ट है, बोल रहे हैं कि वहाँ पर फर्जीवाड़ा चल रहा है, धांधली चल रही, ये चल रहा है वो चल रहा है। तो दोस्तों ऐसा अभी तक नासिक में नहीं हुआ था। नासिक में आप लोगों का सफाई का वर्क था तो आप लोगों से सफाई ही करवाई जा रही थी, वहाँ पे साफ सफाई देखते थे, then इसके बाद जो कुछ वहाँ पर रिजल्ट रहता था वो सुना देते थे। और डी एफ एस यहाँ पर बिल्कुल अपोजिट चल रहा है, आपका साफ सफाई करवाएंगे, दो तीन एक मिनट का टाइम दे देते हैं, कभी आपसे फर्श साफ करवा लेंगे, कभी आपसे झाड़ू लगवा लेंगे, तो कभी आपसे टॉयलेट के अंदर क्लीनिंग करवा लेंगे, साफ सफाई करवा लेंगे। और दोस्तों लेकिन इन सभी चीज़ों का चांस कम मिल रहा है, सर्वाधिक वहाँ पर क्वेश्चनबाजी चल रही है, जैसा कि अभी हाल ही के दिनों में करीबन तीन चार दिन से जे जे बातें सामने आ रही हैं कि सर मेरे से तो फॉर्मूला पूछ लिया, मेरे से फॉर्मूला नहीं बना। कोई बोल रहा है सर मेरा नाम अकबर था तो अकबर से ही क्वेश्चन बना दिया उनने कि बताइए अकबर का जन्म कब हुआ।
कोई पूछ रहा है, सर, मेरे से कुछ नहीं करवाया, सिर्फ़ माँ बाप का नाम पूछा कि बताइए आपके माता पिता का नाम क्या है, आपका नाम क्या है, आपकी डेट ऑफ़ बर्थ क्या है, बस हो गया ट्रेड टेस्ट। अब कल ही मेरी एक पर्सन से बात हुई थी, वो बोल रहा था कि सर, मेरे से एसिड और क्षार में डिफरेंस पूछ लिया कि बताइए क्षार में क्या अंतर होता है, अम्ल और क्षार में अंतर बता दीजिए आप। अब देखिए दोस्तों, ये केमिस्ट्री के सवाल हैं और आपसे पूछ रहा है स्वीपर में। वहाँ पर आपका इंटरव्यू थोड़ा ना चल रहा है, आपका तो टेस्ट टेस्ट चल रहा है, आपसे टेस्ट टेस्ट मतलब कि साफ़ सफ़ाई करवानी चाहिए, लेकिन वहाँ पर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है। हालाँकि करवाते भी हैं किसी किसी पर्सन से, बट फिक्स नहीं है कि आपसे वही करवाएँ। किसी से क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, किसी से सफ़ाई करवा लेते हैं, ऐसी चीज़ वहाँ पर चल रही हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए तो एक एडवाइस रहेगी क्या कि आप लोग तैयार रहें, प्रिपेयर रहें, मतलब कि जिसका लक होगा उसका तो सिलेक्शन होगा ही होगा, जिसका लक नहीं है वो सब कुछ कर भी देगा तो नहीं होगा सिलेक्शन। तो इसके लिए आप लोगों के लिए मैंने वीडियो प्रोवाइड कर रखी है, अपने चैनल पे जाएँ, प्लेलिस्ट में RPF ANCILLARY टेस्ट सीरीज करके है, वहाँ पर आप देख सकते हैं फार्मूला की वीडियो मिल जाएँगी दो, मतलब कि कौन कौन से फार्मूले आपसे पूछे जा सकते हैं, और हार्पिक, विनेगर, टिकिया, इन सभी चीज़ों के ऊपर एक वीडियो बनी है कि ये सभी चीज़ें किन किन चीज़ों से मिलकर बनती हैं, इनकी बनाने की मेथड क्या है, जो कि आपके किसमें सफाई में यूज होती हैं, टॉयलेट में, बाथरूम में यूज होती हैं। I think आप लोग उन सभी चीज़ों को देख लेंगे दोस्तों, वो एडवांस तैयारी के तौर पर आपकी तैयार हो जाएँगी, तो फिर आपके अंदर एक अलग सा कॉन्फिडेंस रहेगा। अब आप सब लोग ये तो सोच नहीं सकते कि क्या मतलब है जाने से फेल्यूर है। दोस्तों आप ही सभी में से वो पास होता है, वही बंदा निकलता है, हो सकता है वो आप ही हों, है कि नहीं। इसलिए जाओ जरूर, अपना लक आजमाओ, जो जो कुछ वहाँ पे हो रहा है जरूर करो। हाँ तो डियर फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे हम आ गए हैं अगली स्लाइड में, और अब नंबर आता है टेट माली का। तो डियर फ्रेंड्स, आपको बता दें चूंकि माली में एक पोस्ट थी कितनी थी, इसलिए कैंडिडेट भी बहुत कम। अभी सिर्फ मेरे पास दो तीन कॉल आए थे बस माली की, जिसमें से दो नासिक में हो रहे थे तब आए थे, और एक अभी आया था यहाँ पर दिल्ली में हुआ था क्या उसका तमिलनाडु में, जिसमें डियर फ्रेंड्स उसने बोला था सर वहाँ पर मुझसे कुछ नहीं करवाया गया, सिर्फ मेरे से बोला कि आप जाइए दो ट्री को कट करके उनको जोड़िए, कलम करके दिखाइए, सिर्फ उससे उतना ही बोला गया और कुछ नहीं, और वो भी दो मिनट के अंदर अंदर। तो डियर फ्रेंड्स, आप लोगों की मिस्टेक्स, यदि आप क्या मिस्टेक्स कर सकते हैं, किन किन चीज़ों को आपका नॉलेज होना चाहिए, आप किन किन चीज़ों के नाम जानें और आपसे वहाँ पर क्या पूछा जा सकता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको एक काम करना होगा, हमारी ही चैनल पर आपको वीडियो मिल जाएगी गार्डनर वाली। विश्वास मानिए यदि आप उस वीडियो को देख लेते हैं तो समझिए कि आपकी 90% तैयारी है।
उसके अलावा कुछ तो पूछेंगे ही नहीं। हाँ ये है कि आप कुछ गलती ना करें, इसलिए उस वीडियो को देख लें तो आपकी तैयारी आपको बहुत मजबूत लगने लगेगी, क्योंकि वो आधार है, वही चीज़ें पूछेंगे, वही चीज़ें अभी तक पूछी हैं, उसके अलावा कुछ नहीं पूछेंगे। ये तो भूल ही जाना कि इसके अलावा कुछ पूछ सकते हैं या करवा सकते हैं। सिर्फ वो चीज़ें जो आपको बताई गई हैं, सिर्फ आप उनको याद कर लें, उनको करना सीख जाएं, बस आपका ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई हो जाएगा। जी डियर फ्रेंड्स, आपको वीडियो का थंबनेल कुछ ऐसा ही दिखेगा जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। उसमें क्या बताया गया है कि पौधों को पानी कैसे देते हैं, इसका नॉलेज होना चाहिए। पौधे कितने प्रकार के होते हैं, इसका नॉलेज होना चाहिए। मौसमी पौधों के नाम याद होना चाहिए। पौधों को रोपण की विधि कैसी होती हैं, पौधों में खाद खतौरा कैसे देते हैं, गार्डनर क्या क्या उपकरण यूज करता है, उनके नाम याद होने चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पे स्लाइड में देख पा रहे हो। इन हर एक चीज़ के नाम भी बताए गए हैं, किसका नाम क्या होता है और किसका यूज क्या होता है। तो दोस्तों इसके अलावा होता ही क्या है गार्डन में, आप ही बताएं, इसके अलावा और कुछ होता है क्या? और खाद खतौरा के बारे में नॉलेज होना चाहिए, किस मौसम में क्या देते हैं, कैसा करते हैं, इन सभी चीज़ों को बड़े विस्तार से समझा गया है। आप एक वीडियो को देख लेंगे, आपको दूसरी देखने की आवश्यकता नहीं। सिर्फ ये है कि आप जो बताया है वो करने लगे, तैयार हो जाए। तो आई थिंक डियर फ्रेंड्स, आज हम इतना ही रहने देते हैं क्योंकि वीडियो की लेंथ बढ़ रही है कुछ ज़्यादा। अब जो भी ट्रेड आपके रह गए हैं और जो भी मिस्टेक्स हैं वो नेक्स्ट पार्ट में हम कवर करेंगे। तब तक के लिए डियर फ्रेंड्स आपसे लेते हैं विदा। ओके, जो जो कुछ आपके कमेंट्स हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में छोड़ दें, मैं उनका रिप्लाई अवश्य देता हूं। तब तक के लिए dear friends, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।